काफ़ी सारे बच्चे मुझे रोज़ टेक्स्ट कर रहे थे और मुझसे पूछ रहे थे कि सर FCI की जो रिसेंट Notification निकली है उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दो, क्योंकि वेबसाइट पे और गूगल पे बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो क्रिस्प नहीं है, काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है अभी भी लोगों के बीच में। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ FCI की जो Notification निकली है उसके बारे में। तो आप लोगों ने Notification में देख ही लिया होगा, AGM और ऑफिस मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट निकली हुई है। एप्लीकेशन की मैं बात करूँ तो एप्लीकेशन फॉर्म आपके ऑनलाइन ही भरे जाएंगे। ऑफलाइन प्रिंटेड या फिर आपको कहीं मार्केट से कोई फॉर्म मिल रहा है तो प्लीज़ उसको परचेज़ मत करना, ठीक है, वो कंसिडर नहीं होंगे। आपको फॉर्म आप ऑनलाइन ही फिल करने हैं। एप्लीकेशन फॉर्म की जो डेट्स हैं वो स्टार्ट हो चुकी है। फर्स्ट ऑफ मार्च से एप्लीकेशन फॉर्म्स एक्सेप्ट करे जा रहे हैं और थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक करे जाएंगे, वो लास्ट डेट है। अगर मैं प्राइस की बात करूँ, एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ, तो उन्होंने जनरल कैटेगरी के लिए थाउजेंड रुपीज़ रखे हैं और आपका S C, S T, P H students जो हैं बेसिकली या वुमेन हैं उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है। तो आपको ये फॉर्म भरना चाहिए। आगे मैं आपको धीरे-धीरे इन्फॉर्मेशन दूंगा कि आपकी एजुकेशनल eligibility क्या है जो बेसिकली FCI ने मांगी है, अगर आप एलिजिबल हो, एज eligibility क्या है, अगर आप इन चीज़ों में एलिजिबल हो तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप फॉर्म डेफिनेटली भरना। तो बात करते हैं अब एज eligibility की और एजुकेशनल eligibility की। अगर मैं एज eligibility की बात करूँ तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं नॉर्मली जनरल एडमिनिस्ट्रेशन जो पोस्ट है या कैटेगरी है उसके पर्सपेक्टिव से आपको सारी चीज़ बताऊंगा। आपको थोड़ी सी मेहनत ये करनी है कि अगर आप बाकी किसी कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हो, जैसे कि टेक्निकल हो गया या फिर लॉ हो गया, तो लीगल हो गया बेसिकली, तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाना है, वहाँ पे मैंने लिंक दे दिया है Official Notification का। आप वहाँ से जाके Official Notification को खोल के सारी इन्फॉर्मेशन ग्रैब कर सकते हो। तो चलिए बात करते हैं एज eligibility की। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए तो minimum is 18 and maximum is 30। इसके अलावा आपको पता ही है कि गवर्नमेंट जॉब्स में जो रिलैक्सेशन होता है आपका ओबीसी और एससी एसटी का, that is OBC का 3 साल और एससी और एसटी का 5 साल, वो तो इसके अंदर है ही। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ आपके एजुकेशनल eligibility का फॉर जीए, तो एजुकेशनल eligibility बहुत सिंपल है। आप पोस्ट ग्रेजुएट होने चाहिए, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन करी होनी चाहिए, या फिर आपके पास रेलेवेंट डिग्री होनी चाहिए जो पोस्ट ग्रेजुएशन के इक्वल हो। इसके साथ और आपको 55% मिनिमम आपकी परसेंटेज होनी चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन में।
जो चार्टेड अकाउंटेंट है या फिर कंपनी सेक्रेटरी है वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। साथ साथ वो स्टूडेंट्स या फिर वो कैंडिडेट्स जो लॉ बैकग्राउंड से है तो उनके लिए basically bachelors in law mandatory है या फिर पाँच साल का इंटीग्रेटेड उन्होंने कोर्स करा हो लॉ का। तो ये है बेसिकली बहुत छोटी सी एजुकेशनल eligibility. अगर अब मैं बात करूँ कि एग्ज़ामिनेशन प्रोसेस कि आपने चेक कर लिया आपकी एज, आपने चेक कर लिया आपकी eligibility एजुकेशनल पर्सपेक्टिव से, अगर आप दोनों में ही एलिज दोनों ही तरीके से एलिजिबल हो तो अब हम बात करेंगे आपके एग्ज़ाम प्रोसेस की कि किस तरीके से एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, कितने मॉड्यूल्स या कितने फेजेस होंगे। तो सबसे पहले बेसिकली आपका एक ऑनलाइन टेस्ट होगा रिटन, और उसके बाद होगा आपका इंटरव्यू। ऑनलाइन टेस्ट की अगर मैं बात करूँ जीए के लिए तो बेसिकली 180 नंबर का आपका पेपर होगा। आपको 2.5 आवर्स दिए जाएंगे उस पूरे पेपर को करने के लिए। अगर मैं सब्जेक्ट्स की बात करूँ कि क्वेश्चंस आपसे कहाँ कहाँ से पूछे जाएंगे तो बहुत इजी है, क्वांट, Reasoning और डीआई। इसके अलावा आपसे पूछे जाएंगे जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चंस, मैनेजमेंट एंड एथिक्स से, एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चरल इकोनॉमी एंड साथ ही साथ आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कंप्यूटर अवेयरनेस की। तो ये तो था आपका प्रोसेस ऑनलाइन रिटर्न का कि क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं, कितने मार्क्स का पेपर आएगा, कितने घंटे आएगा, और इसके बाद आपका होगा फाइनल इंटरव्यू। आपको ये भी मेक श्योर करना है कि जो वेटेज है आपके रिटन एग्जामिनेशन का और साथ ही साथ आपके इंटरव्यू का वो रहेगा 90% और 10% आपके जो मार्क्स होंगे वो लिए जाएंगे आपके इंटरव्यू से। अब मैं बात करने वाला हूँ सैलरी की। जी हाँ गाइज, इस पर्टिकुलर पोस्ट पे काफ़ी ल्यूक्रेटिव सैलरी होती है आपकी। सैलरी होती है आपकी 60,000 इनिशियल, मतलब स्टार्टिंग जब आपकी जॉब लगेगी तो आपकी जो सैलरी होगी वो होगी 60,000 और with a period of time वो बढ़ती रहेगी गाइस। तो ये बहुत क्रिस्प इन्फॉर्मेशन मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो में दी है। अदर पोस्ट मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट हो गई, आपकी लीगल या टेक्निकल की पोस्ट हुई है, तो भरना चाहते हो आप बेसिकली, तो आपको छोटा सा काम ये करना है कि डिस्क्रिप्शन पे जाओ, नीचे मैंने Official Notification की लिंक दे दी है, वहाँ पे जाके सारी इन्फॉर्मेशन ग्रैब करो और अपने एप्लीकेशन फॉर्म, एप्लीकेशन जो, अ, फॉर्म है आपका वो फिल करो Official Website पे जाके। अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए रिगार्डिंग कंटेंट या फिर वैसे भी कोई जनरल आपकी कोई क्वेरी है रिगार्डिंग, uh, दिस पर्टिकुलर notification, तो नीचे कमेंट सेक्शन में डालना मत भूलिएगा। I definitely try my level best to give each and every solution of your query in the comment section. Thank you so much guys.